हेलो फ्रेंड्स इस वाले टुटोरियल में मैं आपको बताने वा रहा हूँ कि अगर आपको कभी भी जरुरत पड़े और आपको कभी भी अपने ब्लैंक इस तरह की सेल्स ना दिखे आपको तो इसको मतलब बैक्ग्राउंड में कैसे पिक्चर को एड कैसे किया जाता है ठीक है इसकी कभी भी जरुत पड़ सकती है जैसे आपको कभी कि प्रिंट आउट निकालना है प्रिंट आउट में आप चाते कि किसी कंपनी में आप जॉप करते हैं उसका लोगो उस बैक्ग्राउंड डेटा के साथ या तो नॉर्मली भी आपका एक व्यू जाते है कि कोई भी पिक्चर भी किसी भी तरह कि आपकी हो या तो कोई लोगो हो उससे रिलेवंट कोई चीज हो तो इसको कैसे एड किया जा सकता है तो मैं आपको इसके लिए आपको हमें जाना पड़ता है पेज लेयाउट पे पेज लेयाउट पे आपे बैक्ग्राउंड आता है बैक्ग्राउंड पर आप क्लिक कीजिए क्लिक करने का वर्क आफ लाइन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो ब्राउज यहां से कर लेते हैं तो यहां से जाने के बाद आपके पास जो भी पिक्चर्स हैं कहीं भी किसी फोल्डर में आप वाली पिक्चर पर क्लिक किजिए इसे इंसर्ट कर दीजिए यह देखिए यह पि आप इसको यूज कर सकते हैं दूसरा तरीका बताता हूं मैं आपको इसको कैसे अब इसमें ही अगर आप पेज ले आउट में जाकर यह वाली पिक्चर आपको अच्छी ने लग रही हो आप इंटरनेट से लेने चाहते हैं आपको इंटरनेट से कनेक्टिविटी होनी है कि यहां पर कुछ भी लिख सकता हूं इसके उपर का अधिन को इसका कंट्रास्त ओड़ा लो हो मदब विजीबल कम होकर बहुत ही जिसमें बहुत कलरफूल है तो और इसमें आपको मदब विजीबलिटी में तोड़ा प्रोलम हो रही है मादब दिखने हराह करे कृर्टी तो आप अपने अप्रोडिंग लिए लिए बैग्राउंड में पर फिर से दुबारा क्लिक करेंगे तो वह आपकी पिक्टर हड़ जाएगी यहां से यहां से वार भी पिक्टर देखता हूं में इनका थोड़ा बैग्राउंड थोड़ा हरुके में हो मतला तो इस तरह से प्लेन के बिच्चे ले लेते हूं आपको स्रिफ क्लिक करना और यहां पर टिक कर निशान आता है उस पर क्लिक करके इंजर्ट करना है आपको इस तरह किसी आपके देखिए यहांने कोई टेक्स लिखा है सब्सक्राइब कोई भी डेटा मतला मेरे प्यास पीव यहां पर कर देते हैं A, B, C, D, E, F, G वैल्यूज में इसमें चार्ट एड़ कर दिया इस तरह के से कर दिया मैं अगर आप चाते कि कोई भी ग्रिड लाइन ना दिखे इसमें तो आपको व्यू में जाके ने इस तरह से व्यू में जाके आपको इस तरह से व्यू में जाके इसमें आपको दिखेगी ग्रिड लाइन सबकी रहेंगी अगर आप चाते नहीं चाते हो इस तो आप ग्रिड लाइन पहटा दीजिए जैसे तो मैं एक छोटा से एक्जामपल दिया इसमें अगर आपके फॉर्मले लाइए को या वैसी मतला जिसा कंट्रस थोड़ा लो हो इस तरह से कोई भी पिक्चे अप लगा सकते हैं और आपके बेक्राउन में रही है सबोज्स आपको इसका प्रिंट का लाइना है तो फिरेंट भी ले सकते हैं तो यसा क्राश कर सकते हैं तो इस तरीके से आप कोई भी बैक्ग्राउंड में पिक्चर लगा सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं, तो पेज लियाओट में जाके इस पर क्लिक कर दीजिए और वो डिलीटे जाएगी अपके पिक्चर, अपने एको जो भी पिक्चर लगानी है उसको आप इसली लगा